Hello students, welcome to in my channel smart study. Students, आज हम Directorate of education की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 5 करेंगे, जो कि class 7 की है और सब्जेक्ट है इंग्लिश। बेटा ये वर्कशीट फिफ्थ अक्टूबर 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले बच्चे प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखिए आज की वर्कशीट में क्या दिया गया है। Read the passage carefully and answer the question that follows. You don't know me, but I know you, and I am the enemy of yours who swore revenge on you. तो बेटा यहाँ पे क्या हो रहा है, किंग, हमने पिछली वर्कशीट में देखा था कि किंग को मारने के लिए, किल करने के लिए एक एनिमी आया था, बट उसके क्या थी, उसके बहुत ज़्यादा चोट लगी हुई थी, वाउंडेड था वो बहुत ज़्यादा। तो जब राजा उसको देखता है, किंग उसे देखता है, तो वो क्या करता है, उसको पूरी तरह उसको ट्रीट करता है, उसको अच्छे से उसके, अ, वाउंडेड करता है, उसको पट्टी वगैरह लगाता है। तब जो ये एनिमी था, यहाँ पे जो टॉक दी गई है वो उस एनिमी और किंग के बीच में दी गई है। तो वो मैन बताता है कि कि-, किस रीज़न से वो उसका एनिमी बना और अब वो आगे क्या करेगा। तो अब देखते हैं, you don't know me but I know you. तब वो मैन क्या कहता है कि तुम मुझे नहीं जानते बट मैं तुम्हें जानता हूँ। I am the enemy of your who swore revenge on you. मैं तुम्हारा क्या हूँ, एनिमी हूँ, मतलब कि दुश्मन हूँ और मैं तुमसे बदला लेना चाहता हूँ। Because you put my brother to death and seized my property. क्या कह रहा है कि क्योंकि तुमने मेरे भाई को मार दिया था और मेरी सारी जो प्रॉपर्टी थी वो तुमने ले ली, छीन ली मुझसे। I knew you had gone alone to see that hermit and I made up my mind to kill you on your way home. तो वो कहता है कि भाई मैंने तब से डिसाइड किया कि भाई मैं उस टाइम से मैंने घर से निकल गया और मैंने डिसाइड किया कि मैं तुम्हें, मैं सॉरी, वो यहाँ पे कह रहा है कि मैं जानता था कि तुम घर से अकेले निकले हो। वो यहाँ पे क्या कह रहा है कि मैं जानता था कि तुम घर से अकेले निकले हो हर्मिट से मिलने के लिए, तो मैं इसीलिए मैंने डिसाइड किया, अपने माइंड को चेंज किया कि मैं तुम्हें रास्ते में ही किल कर दूंगा। नेक्स्ट देखो क्या कहता है कि but the day pass and you didn't not return. जब तुम नहीं आए, बहुत दिन बीत गए। So I left my hiding palace, इसलिए मैं अपने छुपे हुए स्थान से निकला। And I came upon your bodyguard. और, और क्या हुआ कि मैं जब बाहर आया तो मुझे जो बॉडी गार्ड्स थे उन्होंने क्या कर लिया, who recognised me and wounded me. तो उन जो, उम, बॉडी गार्ड थे उन्होंने क्या किया, उसको रिकॉग्नाइज्ड किया और क्या किया, वाउंडेड किया, उसे चोट पहुंचा दी। I escape from him but I should had died if you had not dress my wounds. अब वो क्या कहता कि मैं वहाँ से तो बच निकला लेकिन मैं मर जाता, I should have died अगर तुमने मुझे ड्रेसअप ना किया होता, ड्रेस माई वाउंडेड, जो मेरी वाउंडेड थी, जो चोट थी उसको ठीक ना किया होता।
I wish to kill you and you have saved my life. वो कहता है कि मैं तुम्हें मारना चाहता था लेकिन तुमने मेरी लाइफ बचा दी। नाउ इफ आई लाइव, अब मैं जिंदा हूँ तो I will serve you as your most faithful servant. अब तुमने मेरी जान बचा दी तो राजा से वो एनिमी था जो मैन था ये कह रहा था कि अब जब तुमने मेरी जान बचा दी तो मैं अब तुम्हारा सबसे मोस्ट फेथफुल सर्वेंट होऊँगा। And will order my son to do same, और मैं अपने बच्चों को भी अपने सन्स को भी यही ऑर्डर दूंगा कि वो भी ऐसा सेम कर, सेम यही करें। फॉर गिव मी, मुझे माफ़ कर दो। तो अब आपको स्टोरी समझ में आई होगी बेटा। अब देखते हैं इससे रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन आंसर दिए हैं, उन क्वेश्चंस को करने की कोशिश करते हैं। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, state the true and false. First question क्या है बेटा, ट्रू एंड फॉल्स है। First question, three question is written by Leo Tolstoy. तो क्या कह रहा है कि हमने देखा था पिछली स्टोरी में, पिछली वर्कशीट में कि इसके राइटर कौन थे, लियो टॉल्स्टॉय। तो ये क्या हो जाएगा, ट्रू। नेक्स्ट देखिए, the speaker in the above passage is the king. तो इसमें क्या हो जाएगा, फॉल्स। नेक्स्ट देखिए क्या है, the I in the above passage king's enemy and you is the king. जो अब पैराग्राफ यहाँ पे दिया गया है उसमें आई किसकी बात हो रही है, किंग एनिमी की, और यू किसकी बात है, किंग की। यस, यही हो रहा है ना कि आई अपने बारे में बता रहा है और यू किसके लिए यूज हुआ है, किंग के लिए। तो ये क्या हो जाएगा बेटा, ट्रू। ठीक है, आइए अब हम नेक्स्ट करते हैं क्या क्वेश्चंस दिए गए हैं बेटा। बेटा एनसीईआरटी को ज़रूर लीजिए अपने पास में जब भी आप क्वेश्चन आंसर करते हैं। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट क्या दिया गया है, answer the following question by choosing the right option. Why did the person swear revenge on the king? जो पर्सन था वो किंग से रिवेंज क्यों लेना चाहता था? Because he was wounded and because the king had put his brother to death and seize his property. तो आंसर क्या आ जाएगा सेकंड, क्यों? क्योंकि उस जो किंग था उसने उसकी ब्रदर की डेथ मार दिया था, मतलब उसको डेथ कर दी थी और उसकी प्रॉपर्टी को छीन लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, where did he decide to kill the king? कहाँ पे उसने डिसाइड किया था किल को किल करने के लिए? On his way back home. कहाँ पे किया था? भी घर से आते वक्त उसको किल कर देगा। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, बेटा यहाँ पे थ्री कर दीजिएगा क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन नंबर फोर हो जाएगा। ठीक है, what did the bodyguard do when they recognised him? देखो बॉडीगार्ड ने क्या किया था जब उनको रिकॉग्नाइज कर लिया गया था, जब उस मैन को जो बॉडीगार्ड थे उन्होंने रिकॉग्नाइज कर लिया गया था तो क्या किया था उन्होंने? वॉन्डेड हिम, उसे चोट पहुंचाई थी ना। नेक्स्ट देखिए question number four, complete the conversation by the writing in the dialogue box. देखिए यहाँ पे क्या दिया गया है, यहाँ पे देखो दो कन्वर्जेशन दी गई है, एक तो जो वो मैन था उसने क्या किया और एक जो किंग था उसने क्या किया। बेटा आपकी वर्कशीट में ये किंग वाला जो, अम, स्टेटमेंट है वो मिसिंग है, वो मैं आपको करवा दूंगी, बट ये, ये देखते हैं कि हमने कि जो मैन था उसने क्या स्टेटमेंट दी थी, क्या डायलॉग बॉक्स बोला था। तो यहाँ से देखते हैं डायलॉग बॉक्स में क्या आएगा बेटा, यहाँ पे आएगा, देखिए यहाँ पे क्या आएगा, I will I will serve you as your most faithful servant and will order my son to do same forgive me. तो फर्स्ट में तो बेटा ये आ जाएगा कि ज-, क्या कहा था यहाँ पे, देखो एक मिनट क्वेश्चन समझाती हूँ बेटा। आई विल सर्व, है ना, तो इसके आगे बेटा आपको यहाँ से लिखना है you as my as your most faithful servant and will order my son to do same and forgive me. ये तो बोला था उस मैन ने। अब इसके बाद फर्स्ट में तो हमने ये लिख दिया, बट यहाँ पे सेकंड स्टेटमेंट आपकी वर्कशीट में मिसिंग है। यहाँ पे जो स्टेटमेंट आनी थी उसके बाद किंग ने क्या आंसर दिया इसका, वो स्टेटमेंट आपकी वर्कशीट में मिसिंग है, बट आपकी एनसीईआरटी में वो प्रॉपर अच्छे से दी गई है, इसीलिए मैं आपको वो आंसर भी करवा देती हूँ। तो आइए करते हैं नेक्स्ट इस स्टेटमेंट का कि किंग ने आगे क्या कहा था। तो आइए देखते हैं बेटा। तो आइए करते हैं बेटा सेकंड, जो किंग ने उस टाइम पे क्या कहा, हमने देख लिया था कि मैन ने क्या कहा था, अब हम देखते हैं कि किंग ने क्या कहा था। I would send my servant and my own physician to attend you. वो क्या कह रहा है कि मैं अपने सर्वेंट को और अपने फिजिशियन को आपको अटेंड करने के लिए सेंड करूंगा, भेजूंगा। And I promise to restore your property, और मैं प्रॉमिस करता हूँ कि जो आपकी प्रॉपर्टी है उसको वापस दे दूंगा, रिस्टोर कर दूंगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे आपकी जो वर्कशीट है बेटा उसके अंदर यहाँ पे हो सकता है नेक्स्ट में दे दिया जाए, लेकिन अभी ये वर्कशीट में मिसिंग है तो आप आंसर कर लीजिएगा क्योंकि आपके एनसीईआरटी में प्रॉपर अच्छे से दिया गया है, ठीक है स्टूडेंट। तो एक बार फिर समझा देती हूँ इसको। I would send my servant and my own physician to attend you and I promise to restore your property. तो बेटा आपको समझ में आएगा, फर्स्ट के अंदर आप वही लिखेंगे जो आपके, उम, वर्कशीट में दिया गया है, जहाँ पे वो मैन क्या बोल रहा है उसके बारे में। सेकंड था कि किंग, किंग की तरफ भी दिया गया था ना कि ऐसा बनाया गया था कि किंग ने क्या बोला, तो किंग ने जो, अ, बोला वो यहाँ पे हमने कर लिया है। तो बेटा आज की आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। अपनी वर्कशीट कंप्लीट करके बच्चे अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.